आप सबका सौगत है फाइफ शेयर्स त्रीहंडेडेडेस के चैनल पे और इस पूरा वीडियो तीन पार्ट में रहेगा एक पार्ट में मैं अपनी कुरानी शीट दिखाऊंगा जो मैंने पांच स्टॉक खर दे हैं डेज वाइस जैसे आप देख सकते हुए कि आठ जुलाई को पहला यह चालू किया था मैंने कि आठ जुलाई से मैं अपको हर पांच जैसे वह भी दिखाऊंगा तो पहली वह शीट रहेगे सेकंड मैं आपको पांच रिकमेंडिक करूंगा कि कौन से शेर आज मैं बाइक कर रहा हूं जो आपको 300 दिनों के पहले ही आपको वह 10 परसें प्रॉफिट दे देंगे और तीसरा पार्ट में रहेगा कि मैं उन पां पांबला है तो अंध विश्वाज किसी भी ना करें या कि सॉरी कि मैंने कि किसी ने बता दिया है और आप उसकी इसाफ से शेयर करें आप कभी भी पैसे आप इंवेस्ट कर रहे हैं आप अपना भी फोड़ा टाइम दीजे पढ़ने में कोई बुराई नहीं है आप जब सी बिजनसमेन को बतानी की जोती है लेकिन सबसे बड़ी संख्या नौक्री वालों की है जो अधर सोर्स अफ इंकम नहीं रखते हैं को विड में काई चीज़ें हमने सीखी है कि अगर हमने अधर सोर्स आफ इंकम नहीं रखी तो हम बहुत बुरे फांस रखते हैं तो चले बीस चुरू किती है तो इसी तरह से ओंगी सी रिलाइंस एच्डिफी अपॉलो ये पूरे पांच-पांच का सेट मैंने किया है और कल के भी कर दी है मैंने यह पूरा इसको आज के हिसाब से मैंने इसको कर दिया मेरी शीट अगर आप चाहो ती इस पूरी शीट आप कॉप ही बताता हूं टोटल करेंट वैल्यू प्रॉफिट एं लॉस कितना हुआ यानि रूपीज में कितना प्रॉफिट और गोल हमारा 10% है बट उसके अगेंस में कहा तर पहुंचे हैं तो यहां पर दिखाता है एं टेस्ट कटिया है यानि कि अंसे लिगा तर आट सबसे निगेटि और तो इसमें यह बताता है आपने कितने दिनों में कर दिया तो अभी सबसे ज्यारा यही है तो आप डेखते हैं कि तॉप सबसे निगेटिव और सबसे टॉप पॉस्टिव में सो वह बहुत इंपॉर्टेंट है देखना हमें अभी मैं आपको यहां पर दिखाता हो कि सबसे ज्यादा निगेटिव मेरा कौन से चल रहा है सबसे ज्यादा निगेटिव विदानता है कि जो कल भी था आज 45 परसें पांच परसंट उससे मैं काफी में निगेटिव यह हाई पर सबस्क्काण लें सकते हो और सकते हो की हो यहाँ आपको मेरे वापस इसको average out करता हूं और कब हम इस पर 10% profit कमा सकते हैं और सब अब हम देखेंगे कि top के सबसे positive कौन चल लें 12.50 हमार अचीव हो चुका है और 7 पर 2 आ चुके हैं वाओ तो यानि अब जल्द ही यह दोनों भी अपना cover कर लेंगे 10% अगा सकते हैं मार्केट में कुछ भी कहा नहीं जा सकता जोती लेप का मैंने स्टॉक करदा था टोटल करेंट वेल्यू पांसो एक है यानि ज्यादा मैंने इन्विस्ट नहीं किया था और महिंद्रा महिंद्रा का मैंने करदा था तो आज के टाइम पर 10% में से 7.06 पर चुका है यानि 11 डेज में यह 7% के करीब आ चुके हैं तो आप समझ सकते हैं कि जो स्टॉक है कई स्टॉक हैं जो 7% तक विदिन है 11 डेज हमें 7 पर संट दे रहे हैं आप सोचो कि आप एक जंदल पैसा डालते हो कहीं डालते हो आपको देते हैं अब आप बोलो कि माइनस 45 पर संट भी तो है माइनस 21 पर संट है राइट तो सर अगर आप इसको बेस देनो पूरा पैसा वह कहां तक पहुंचा है अगर आप सब को ध्यान होगा तो यह मैंने वह सेकेंड डेज मैंने पूराने शेयर भी एड किये थे तब वह 7.9 था यानी तीन परसें मैंने अपने पोर्फोलिय को रिकावर किया है चलते हैं भी आज के पांच शेयर देख लेते है यह कल का रिकमेंडेशन था ब्लूडा टाटा पावर आइडिया एंड क्रॉम्टन तो आज के शेयर हम देख लेते हैं कि कौन से हैं तो सबसे पहले मुझे यहां पर जाना पड़ेगा तब ही तो यह शीर प्याओंगे न हुआ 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 हाँ है हिंडल को अब ले सकते हो हिंडल को 8 ay io को आज मैं ले रहा हूं उक हैुआ हम यह भी 59 के प्रैस से जो कि टॉत्व सब्सक्राइब आ पर चल रहा है महंद्रा महंद्रा ITC अभी 52 पे चल रहा है बट आप बोलो कि एक तरफ तो मैंने दिखाए कि 7% पहुंच रहा है तो अगर आप देखोगे तो मैं हाई पोजिशन पे इसको नहीं ले रहा हूं मैं इसको एक ही कौंटिटी ले रहा हूं मैंने इसकी केवल एक मैं पूरा एड कर लोगा इसको चाह पांच स्टॉक लेकर तो आज की टाइम पे महंद्रा महंद्रा एक है अगर आपके अस नहीं है आपके वेल्यू के साब ले सकते हो जितना भी है तीसरा स्टॉक है कोल इंडिया कोल इंडिया पी मैंने एक लिया है ज्यादा नहीं लिया आप से हैं और चौता स्टॉक मेरा है ओलो कि बार बार रहा है तो आज की टाइम पर आलग की तीन वह पॉजिटीव था तु मैंने एक स्टॉक लीया है फोड़ा एवरेज आउट करने की कोशिश कर रहू हूं मैं डेफिनिटली मैं आवरेज आओट करने की कोशिश कर तो आज के टाइम पे भी एक स्टॉक लिया है लेकिन ये इस वीक में अगर निंगेटिव जाता है तो मैं इसको इस वीक में वापस रिपीट करूँगा ताइटन आप पांचवाई स्टॉक है मेरा टाइटन तो टाइटन को मैंने एड किया है आज थोड़ा निंगेटिव लिया था लेकिन कोई फरक नी पड़ता है ताइटन से वीरी मस्ट रिकमेंडेट है अगर आप देखोगे तो कल टाटा पाउर था उससे पहले टाटा मोट ताइटन कल भी था और आज भी है आज पूरी six quantity ले लिए टाटा मोटर से अब ही अगला मेंखाल से यह पूरा जुलाई टाटा के नाम होने वाला है तो टाटा के नाम के स्टॉक की जितनी भी स्टॉक है आप लेने के कोशिश करेंजिए एक रिकमेंडेशन और दे सकता यह को मैं टाटा मयें लेक तो यह मेरा है पांच रिकमेंडेशन थे आज के ही तो चलते हैं अभी port और और ली Based Test के परी उससका अप्रेशन इत्युक हो आट मिल इनीais यह तो आप देख सकते हैं मैंने यह पांच अज लिए है same quantity है Titan 5 लिए है और इन दोनों ने ही अभी तक मुझे रिटर्न भी दे दिया है अगर मैं देखो तो आज के पांच इस टॉक्त में सबसे ज़्यादा नेगेटिव महिंद्रा महिंद्रा गया है क्योंकि मैंने बोला था कि वह हाई पे है सबसे टॉप पे तो डेफिनि ही दे देगा अपार्ट फिर्म डेट मैं आपको दिखाता हूं कि मैंने GTT किन पर लगा के रखी है क्योंकि GTT भी बहुत इंपॉर्टेंट है आप देख सकते हो कि हंदुस्तान यूनिलिवर नेसले अशोका लेलेंड पराज इंडस्ट्रीज अपोलो टाय डाल बहारत आई 10% के ऊपर यह जा रहा है कुछ इसमें से 16% पहुंच चुके इसलिए जैसे मैंने बोला कि मेरा टार्गेट है 10% पर सेल करना जो भी स्टॉक जैसी 10% जाता है मैं उसको माइनस 2% पर निगेटिव पर लगा देता हूं जैसे अभी यहां पर देखें 3.783 तक पहुंच चुक लिए इसको अभी नीचे गिरेगा भी तो मुझे कोई फरक नहीं पड़ता है क्योंकि मैं कमान हूंगा ITC के 10 स्टॉक मेरे पास है और यह तो मैं बहुत पहले से रिक्मेंड कर रहा था तो अभी यहां देखते हैं कि यह कितने पर आता है 2 के अंदर आ गया 2 से 3 के मिच में आज ताये लिए क्यों सब्सक्राइब कर ना ओर अग्धाश्यक्तर अंदर टाया का अज फंडामेंटल्स किया ही तो मिर्क्ली अटर्श को डेखते हैं कि रिभांत का क्या बोल्त है एक साल का रिटंस काा तुँर्टी पर केंट थुर्चेंट आपको क्या चाहिए परिद एक साल के ऐतीति हैं कि арणिक यहां पे ते आज यहां पर जाते हैं एक मनत के रिटंस पर वन वीक के रिटंस पर ककुषण पर एक टोषण फेग 돼ए वन मंत का रिटर्न इसका 0.83 है वन एयर का रिटर्न 23 परसेंट अगर आप देखो कि इसका पैटरन तो यह करीबन ऐसे जाता है उपर जाता है यहां पी स्टेबल रहा था यानि अक्टूबर 21 से लेके अपरेल 22 तक यह सेम इसी फ्रिक्वेंसी पर रहा उसके बाद यह पूरा पांस साल के पैटर्न को देखो समझने की कोशिश करो पांस साल के पैटर्न से यहां से बढ़ते ही गया है और यह हमेशा बढ़ता गया देखिए अगर आप यह पैटर्न देखोगे यह वाला और यह वाला यह करीबन सेम है यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर सेम है और अभी यहां पर सेम है उसके बाद यह थोड़ा उपर गया फिर एवरेज करके यह उपर ही चलता गया है तो चांसेज हैं कि यह उपर ही जाएगा बाकी आपकी मर्जी है आप भी इसको पैटर्न पर देख सकते हो तो कई बार आपको पुराने उसके हिस्ट्री तो आ यहां पर दो हजार तक पहुंचा है तो आप खुद ही कैलकुलेट करो अब S.I.P में कैलकुलेट करते हैं कि S.I.P अगर लगाई होती तो क्या होता है आपकी S.I.P अगर आपने सो रुपर की शुरू की होती कब अगस्ट 17 में ठीक है कितने में अगस्ट 17 में आज अगर आ पांस साल के रिटन देखेंगे तो 555 से दो हजार गया है नहीं चार गुना लेकिन S.I.P में मुझे बाकी बोलने की जोती है तो चलिए पीर्स में देख लेते हैं कि इनके पीर्स कौन से है टाइटन के टाइटन कमपनी का राजिस एक्सपोर्ट है कल्यान जोलर्स है एथास है आपको पता है कि यह कहीं भी इसके सामने एक्जिस्ट नहीं करते हैं डिविटेंट के मा अब आपको बताना है है होल्डिंग में अभी जाते हैं लोग सौरी मुझे थोड़ी सी कि अभी होल्डिंग पे चलते हैं ठीक है होल्डिंग में प्रमोटर्स की ओलिंग देखते हैं प्रमोटर्स करीबं सेम है इन्होंने कोई फरक नहीं पड़ा है 52.12 से लेके आज तक उ यहां पर डॉमेस्टी में देखते हैं तो इनका इंवस्ट्मेंट घटा है बट वहीं फॉराइन का इन्वस्ट्में देखें तो वह थोड़ा सा घटा यह यह निव्यूट्र ऐसके तब देखें अगर आप देखो गे तो निव्यूट्रल कोई जादा फरक नहीं पड़ा ह ना इनका ROI नीचे गया है, ना मिचल फंड कहीं नीचे गया है, ना उपर गया है, कुछ ज़्यादा किसी ने निया इन्वेस्ट किया है, अब हम फोर्कास देख लेते हैं, यहां पर आप देखेंगे intrinsic value, intrinsic value is the calculated value of the company and may differ from current stock price, if intrinsic value is greater than current price, price increase is expected in the future to reduce the gap and vice versa, तो यहां पर यह निगेटी बता रहा है, तो मैंने आज जो लिया है, आपको यही मैं बता रहा हूँ कि शायद यह निगेटी भी हो सकता है, लेकिन मुझे ही पूरा होग दीख रहा है कि जुलाई में टाटा के सभी stock बढ़ेंगे, तो मैं mostly cover कर रहा हूँ कि टाटा के काफी stock मैं तब different different stocks में ले सकूँ और उनको अपने पास रख सकूँ, मैं ही नहीं बता हूँगा कि जुलाई में क्यों बढ़ेंगे, वो आप बताई कि जुलाई में क्यों बढ़ने की चांसे लग रहा है, और ROE FD हो गया है, dividend return आप देखेंगे, dividend is a distribution of the reward, जो अल्रड़ी मुझे जा चुका है, तो मुझे कोई फरक बढ़ता है, अब सबसे important पार पर जाते हैं कि मैंने तो buy कर लिया, अब देखते हैं कि forecast क्या बोलता है, forecast बोलता है 69% जिसमें 29% एल्रिस्ट है, तो definitely 69% ने बोला है कि इसे buy करना चाहिए, so buy करिए, और क्या, enjoy किजे buy करके, so यह मेरे और आपको भी यह recommend रहेगा, please अगर वीडियो पसंद आया, तो please आपका comment रीजे, subscribe कीजे चैनल को, and अपने दोस्तों के साथ share कीजिए, thank you very much, आप सब का दिन शूब हो, start investing, पैसे को ऐसे बनाओ कि वो आपकी लिए कमाई, जब आप सो रहे हो, तब लिए कर दोस्तों के साथ